Hello friends, welcome to swing trade. Friends, आज के वीडियो में हम बात करेंगे दो स्टॉक के बारे में, एक तो धनुका एग्रीटेक है और एक sbi card के बारे में। दोनों स्टॉक के बारे में एनालिसिस करेंगे और कौन सा स्टॉक में अभी हम swingtrade के लिए इमीडिएटली जा सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, इसमें से काफ़ी सारे भाई का सवाल था, उसमें से एक मैंने पिक किया हूँ, जो कि यहाँ पे एक भाई बोले थे कि ये स्टॉक के बारे में एनालिसिस करके बताओ, ये रानी कोरडे, तो उन्होंने बताया था कि यहाँ पे sbi card पे swingtrade बन सकता है क्या, तो उसके बारे में हम बात करेंगे फ्रेंड्स। ठीक है, और उसको लेना कौन सा रेंज पे लेना सही रहेगा उसके बारे में भी हम डिटेल एनालिसिस करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पे नया है चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके साथ में आपका पास में कोई भी स्टॉक है ना तो अभी आप स्टॉक स्पेसिफिक हो जाइए। ठीक है, आपका जैसे जैसे टारगेट आता है वो टारगेट पे आपको प्रॉफिट बुकिंग कर लेना है, और अगर आप लॉस में हैं वो स्टॉक को होल्ड कीजिए, स्टॉक को सेल करने का कोई भी ज़रूरत नहीं है। हमने कोई भी स्टॉक बाय करके चले हैं ना, वो स्टॉक फंडामेंटली स्ट्रांग स्टॉक है तभी तो हमने वहाँ पे पोजीशन बनाया है और हमने swingtrade के लिए उसी बेसिस पे, स्ट्रैटेजी के बेसिस पे हमने बाय किया है। तो स्टॉक को सेल करने का रीजन नहीं है। अगर आप स्टॉक को सेल करेंगे आप प्रॉफिट मार्केट से नहीं गेन कर पाएंगे। मैं क्यों बोल रहा हूँ उसका आपको एक एग्जाम्पल आज के वीडियो में अभी बताता हूँ। ठीक है, देखिए मैंने टू मंथ्स पहले एक बार वीडियो बना के बताया था सिक्सटी परसेंट तक रिटर्न कमाने का मौका है। वो कौन सा स्टॉक था? धनुका था। ठीक है, अगर धनुका के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे देखिए धनुका एग्रीटेक में अगर जाते हैं तो यहाँ पे स्टॉक हमने बात किया था, यहाँ पे सात सेवन अक्टूबर को हमने बात किया था टू मंथ्स पहले, तो यहाँ पे स्टॉक में करेक्शन हो गया था। ठीक है, इलेवन परसेंट तक का गिरावट था। उसके बाद में भी मैंने एक बार वीडियो में बताया था कि ये स्टॉक को अभी होल्ड करके चल सकते हैं, अगर आपको फ्रेश बाय करना है तो भी बाय करके चल सकते हैं। ठीक है ना, तो उस टाइम पे मैंने बोला भी था, लेकिन जिन्होंने लिया होगा तो उन्होंने होल्ड किया है या तो फिर लॉस में लॉस बुक करके निकल गए हो तो मुझे नहीं पता। बट मैंने काफ़ी सारे फ्रेंड्स को ये हमेशा आपको भरोसा दिया है कि आप स्टॉक को होल्ड करना सीखिए। अगर स्टॉक को आप होल्ड करना सीखेंगे तो आप मार्केट से गेन करना बहुत ईजी रहेगा, क्योंकि ऐसा कोई डिफिकल्ट चीज़ नहीं है। मार्केट में अगर एक अच्छा सा स्टॉक को अगर होल्ड करेंगे उसमें पैसा बनता है। ठीक है, मैं कैसे बता रहा हूँ, यहाँ पे एक एग्जांपल लेना आपके सामने। देखिए स्टॉक काफ़ी दिन तक कंसोलिडेशन में रहा ना, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे कितना दिन तक कंसोलिडेशन रहा, यहाँ पे अगर हम वीडियो बनाने के बाद से अगर अभी तक का देखेंगे तो यहाँ पे 85 डेज था, मतलब थ्री मंथ्स हो चुका था। अगर आप इसमें पेशेंस अगर लूज करके अगर स्टॉक को यहाँ पे सेल करके निकल जाते हैं इलेवन परसेंट लॉस में तो क्या फ़ायदा होता, कुछ भी फ़ायदा नहीं, आपको लॉस बल्कि होता। Stock market में अगर आप अच्छा सा स्टॉक को होल्ड करेंगे तो पैसे बनेगा। ठीक है, और यहाँ पे मैंने ये भी बताया था कि अगर three to six months hold करेंगे आपको ट्वेंटी थ्री परसेंटेज का गेन मिल सकता है। देखिए अभी तो बिल्कुल एक एक दिन में देखिए कितना परसेंटेज का गेन मिला है। अगर एक दिन में हम देखेंगे, एक दिन में यहाँ पे एक कैंडल जो बनाया है, यहाँ पे नाइनटीन परसेंटेज का कैंडल बनाया है और जो क्लोजिंग हुआ है यहाँ पे सिक्सटीन परसेंट पे क्लोजिंग हुआ है। ठीक है, अभी अभी जब स्टॉक जब मूव होता है ना, एक एक हफ्ते में आपका टारगेट अचीव हो जाता है। ठीक है, तो इसीलिए आप इस स्टॉक में बने रहिए। तो आपका जो टारगेट जो मैंने जिस हिसाब से बताया था, पहला टारगेट आपका वन जीरो एक हज़ार रुपये आपको प्रॉफिट बुकिंग कर लाना कर लेना है और दूसरा स्टॉक के लिए आप ये वीडियो को जरूर जाके रेफर कर लीजिए, आपको नेक्स्ट टारगेट आपको मिल जाएगा, ठीक है। ये वीडियो को जरूर रेफर कर लीजिए क्योंकि इसमें फंडामेंटल एनालिसिस और सारे पैटर्न बताया हुआ है, ठीक है। लेकिन कोई भी स्टॉक बाय कर रहे हैं ना तो उसमें होल्ड करके होल्डिंग पावर आपको आना चाहिए। अगर होल्डिंग पावर नहीं आएगा Stock Market से गेन नहीं ले पाएंगे, ठीक है। अगर आज के दिन में हम क्वांटिटी ट्रेडिंग देखेंगे स्टॉक में क्या क्वांटिटी उठाया, मतलब क्या क्वांटिटी ट्रेडिंग हुआ है, देखिए 15 लाख क्वांटिटी इसमें आज के दिन में ट्रेडिंग हुआ है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि भाई का एक सवाल था sbi card के बारे में। sbi card में जब आप पूछ रहे हैं, मैंने भी एक बार वीडियो बताया था जहाँ पे यहाँ पे स्टॉक यहाँ पे गिरावट, बहुत भारी गिरावट चल रहा था उस टाइम पे मैंने आपको बताया था। जिन्होंने चैनल पे होंगे वो जरूर कमेंट सेक्शन में बताइए कि मैंने पोस्ट किया था, आपने देखा था वो वीडियो कि नहीं देखा था। उस टाइम पे मैंने आपको बताया था कि स्टॉक को सेल मत करो, सेल मत करो, क्योंकि ये स्टॉक में जिस हिसाब से अभी सारे जगह पे बज रहा है कि ये स्टॉक को सेल कर दो, ब्रेकआउट यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे सपोर्ट टूट गया, सपोर्ट टूट गया, इसको सेल करके निकल जाओ। मैंने उस टाइम पे आपको बताया था स्टॉक को सेल मत करो, स्टॉक कोई बुरा नहीं है। अगर हम देखेंगे ना, एक Multibagger स्टॉक है, आगे आने वाले दिनों में बहुत बड़ा Multibagger रिटर्न दे सकता है। क्यों बता रहा हूँ उसका रीजन भी मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। अभी एक इमीडिएट उसका रीजन बताता हूँ। अगर आप जाएंगे तो यहाँ पे कार्ड बिजनेस में है, ठीक है, और एक मार्केट कैप देखिए 87,000 करोड़ का मार्केट कैप है, एक लार्ज कैप स्टॉक है। और यहाँ पे अगर प्रमोटर का होल्डिंग आप देखेंगे, बेहतरीन प्रमोटर का होल्डिंग है, 69% का प्रमोटर का होल्डिंग है। यहाँ पे एक चीज़ देखिए, यहाँ पे एफ आई का होल्डिंग कितना इंक्रीज होते जा रहा है, ये तो एक पॉजिटिव साइन है ना। जहाँ पे एफ आई अपना स्टेक बढ़ाते जा रहे हैं तो ये बहुत बड़ा पॉजिटिव साइन है। उसके बाद में देखिए डी आई आई को देखिए, ये भी यहाँ पे अपना स्टेक बढ़ाते जा रहे हैं। अपना रिटेलर को देखिए, यहाँ पे स्टेक कम होते जा रहा है, ठीक है। रिटेलर के पास में कुछ है ही नहीं, सब यहाँ पे माल उठा लिए। तो यहाँ पे अगर रिटेलर के पास में देखेंगे ओनली 4% का रिटेलर के पास में है, ठीक है। तो इसी हिसाब से मुझे ऐसा लग रहा है ये स्टॉक जिस हिसाब से आगे आने वाले दिनों में परफॉर्मेंस करता है, क्योंकि जिस हिसाब से क्रेडिट कार्ड बिजनेस में जिस हिसाब से ग्रोइंग हो रहा है, हर कोई क्रेडिट कार्ड यूज कर रहा है, क्रेडिट, क्रेडिट कार्ड स्वाइप कर रहा है, तो इस हिसाब से ये बिजनेस बहुत बड़ा रिटर्न आगे वाले आने वाले दिनों में दे सकता है। अभी बल्कि कोरोना है, इसकी वजह से थोड़ा सा अभी फिनांस सेक्टर थोड़ा सा दबा हुआ चल रहा है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि ऐसा हमेशा ऐसा रहेगा, ठीक है। कुछ आने वाले दिनों में एक अच्छा सा एक ग्रोथ भी इसमें हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ये, ये सेक्टर बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस दे सकता है, ठीक है। अभी एक दो साल में जैसे कि बहुत बड़ा परफॉर्मेंस नहीं दिया है, तो इसीलिए आप ऐसा मत अंडर एस्टिमेट मत कीजिए ये स्टॉक को, ठीक है। अगर आपको इसमें swingtrade करना है तो इसमें एक लेवल देखते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। मेरे हिसाब से मुझे ऐसा लगता है ये स्टॉक में आपको इमीडिएटली ये जो लेवल है ना, ये जो लेवल है आपको इमीडिएटली अचीव हो सकता है। अगर आप इस स्टॉक में यहाँ पे ये रेंज देखिए, अगर आप यहाँ तक का टारगेट लेके चलते हैं, ठीक है, जो कि 1132 का लेवल है, ठीक है, 1132 का लेवल तक अगर आप लेके 1132 का टारगेट लेके चलते हैं, मुझे ऐसा लगता है ये स्टॉक में बहुत जल्दी आपको ये टारगेट अचीव हो सकता है। मैक्सिमम सिक्स मंथ्स है, मिनिमम थ्री मंथ्स है, ठीक है। इतना दिन तक अगर इस स्टॉक में आप पोजीशन बनाएंगे आपको कितना परसेंटेज का गेन है, ट्वेंटी थ्री परसेंटेज का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स। कितना दिन में मिलेगा, सिक्स मंथ्स है। अगर सिक्स मंथ्स में ट्वेंटी थ्री परसेंटेज का गेन होता है, साल में आपको फोर्टी परसेंटेज में बन ही जाता है। और एक सबसे बड़ी बात है कि Multibagger स्टॉक है, कोई बुराई नहीं है ये स्टॉक में, कोई आपका रिस्क भी नहीं है, ठीक है ना। तो ये स्टॉक में जरूर आप खुद का एनालिसिस जरूर करके स्टॉक में इमीडिएटली पोजीशन बना सकते हैं, जो कि आपको ट्वेंटी थ्री परसेंटेज का गेन आपको सिक्स मंथ्स में, थ्री मंथ्स में मिल सकता है। लेकिन अगर आपको इमीडिएट गेन चाहिए, ठीक है, इमीडिएट गेन चाहिए, इमीडिएट गेन के लिए आप इस स्टॉक को अभी लेके चल सकते हैं। देखिए नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में आप जब बाय करेंगे ना इस स्टॉक को, मुझे ऐसा लगता है वन मंथ्स में ये टारगेट आपका अचीव हो जाएगा, पक्का अचीव हो जाएगा, पक्का, ठीक है। देखिए नाइन परसेंटेज का जो nine point five seven percentage का गेन है ना, ये आपको वन मंथ्स में अचीव हो सकता है। फर्स्ट टारगेट आपका वन जीरो वन सेवन तक लेके चलिए, ठीक है। आप देखिए अगर ये स्टॉक में वन मंथ्स में अगर आपका टारगेट अचीव नहीं होता है तो आप कमेंट सेक्शन में कभी भी पूछ सकते हैं, कभी भी बता सकते हैं। मैं अपना एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, ये मुझे ऐसा लगता है ये जो टारगेट है ना ये बहुत जल्दी अचीव हो सकता है। क्यों बोल रहा हूँ उसका पीछे का रीजन समझिए। ये स्टॉक में जब एक्युमुलेशन होता है ना, ऐसा सारे जब कैंडल बनता है, ये सब एक्युमुलेशन रेंज होता है, और ऐसा जो छोटा छोटा एक्युमुलेशन होता है ना, वो छोटा छोटा जो एक्युमुलेशन होता है वो इमीडिएटली उसका टारगेट अचीव होता है, ठीक है। तो इसीलिए आप इस स्टॉक को कंसिडर कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए लेना है तो भी लेके चल सकते हैं। अगर वन मंथ का ट्रेडिंग करना है, वन मंथ में आपको टेन परसेंटेज का प्रॉफिट मिलेगा। अगर थ्री टू सिक्स मंथ्स रखना चाहते हैं, इसमें ट्वेंटी थ्री परसेंटेज का प्रॉफिट मिल सकता है। लेकिन अगर आज के दिन का हम ट्रेडिंग सेशन देखेंगे स्टॉक में कितना परसेंटेज का यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया है फ्रेंड्स, आज के दिन में अगर देखेंगे इस स्टॉक में ट्रेडिंग जो हुआ है quantity nine lakh fifty six thousand quantity यहाँ पे ट्रेडिंग हुआ है, four lakh eighty nine thousand quantity यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया है, जो कि फिफ्टी वन परसेंटेज का डिलीवरी उठाया गया है। तो एक बेहतरीन डिलीवरी है। तो इसीलिए आप अपना एनालिसिस जरूर कर लीजिए, अपना एनालिसिस करके जरूर अपने पोर्टफोलियो में इसको कंसिडर कर सकते हैं। ये आपका रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट हो सकता है, इसमें कोई रिस्क नहीं है, ठीक है। और दूसरी बात है फ्रेंड्स, ऐसी बात नहीं है कि रिस्क नहीं है, रिस्क तो थोड़ा सा रहेगा ही, क्योंकि Stock Market में जब इक्विटी मार्केट में हम इन्वेस्टमेंट करते हैं थोड़ा सा रिस्क तो रहता ही है, क्योंकि होल्डिंग कैपेसिटी आपको होना चाहिए तभी वही रिस्क होता है। और दूसरा चीज़ है, अगर आप यहाँ पे कुछ सीखना चाहते हैं, आपको ये प्लेलिस्ट में आना है, यहाँ पे काफ़ी सारा वीडियो का प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, इसको ज़रूर आप रेफर कर सकते हैं। यहाँ पे काफ़ी सारा वीडियो आप सीख सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। बहुत अच्छा अच्छा वीडियो है जो कि आपको कैसे स्टॉक को सिलेक्ट करना है, ठीक है, कौन सा स्टॉक को swingtrade के लिए लेना है, वो सारे वीडियो को देख लीजिए, आपको बहुत बढ़िया सा नॉलेज मिल सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। वीडियो में अभी तक बने रहने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स के साथ में भी शेयर कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।